गुजराती शादियों में जो दाल बनती है, वो मुझे बहुत ही पसंद है, क्योंकि उसका टेस्ट कुछ अलग ही होता है, खट्टी, मीठी, तीखी, और उसमें जो टेस्ट आता है वो किसी भी दाल में नहीं आता है तो मुझे तो वो दाल बहुत ही पसंद है। तो चलिए आज बनाते हैं गुजराती शादी वाली दाल। तो दाल बनाने के लिए सबसे पहले मैंने ले ली है tuvar dal। यहाँ पे मैंने डेढ़ कप tuvar dal ली है। डेढ़ कप tuvar dal में से आप चार से पाँच लोगों को सर्व कर सकते हो। तो दाल को मैंने पहले भिगो के रख दिया है और अब मैं निकाल लूँगी चावल, क्योंकि दाल और चावल का कॉम्बिनेशन बहुत ही बढ़िया लगता है। तो यहाँ पे मैंने दो कप चावल भी ले लिए हैं और अब सबसे पहले हम चावलों को वॉश कर लेंगे। तो चावल को मैंने दो से तीन बार अच्छे से धो लिया है। एकदम हल्के हाथों से धोएँगे ताकि चावल टूटे नहीं। तो चावल धुल जाए, फिर हम दाल को भी धो लेंगे। दाल को हमने भिगो के रखा है तो दाल को धुलने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो चावल में सबसे पहले पानी ऐड कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने दो कप चावल लिए थे तो सामने मैंने चार कप पानी ले लिया है और अब चावल को हम भीगने के लिए छोड़ देंगे। और अब दाल भी हमारी अच्छे से भीग गई है तो उसे भी हमें धो लेना है। दाल को हमें अच्छे से रगड़ रगड़ के धोना है। तीन से चार बार मैंने दाल को धो लिया है, जब तक कि एकदम पानी क्लीन ना आने लगे तब तक उसे धो लेना है। और अब दाल के अंदर मैंने दो ग्लास पानी ऐड कर दिया है और अब दाल के अंदर हम डाल देंगे मूंगफली। दाल के अंदर मूंगफली का टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है तो मैंने यहाँ पे पंद्रह से बीस दाने डाल दिए हैं मूंगफली के। यहाँ पे मैंने कच्ची मूंगफली ली है। और अब हमें चाहिए टमाटर तो यहाँ पे मैंने दो टमाटर ले लिए हैं, मीडियम साइज़ के टमाटर मैंने लिए हैं। और अब उसे हमें एकदम बारीक कट कर लेना है। टमाटर को हमें दाल के साथ ही बॉईल कर लेना है। कई लोग टमाटर को बाद में ऐड करते हैं, लेकिन मैं साथ में ही बॉईल कर लेती हूँ, क्योंकि टमाटर में जो खट्टापन है वो दाल के अंदर आ जाता है, इससे दाल का टेस्ट बहुत ही बढ़ जाता है। और हमारे घर में टमाटर के जो पीसीस होते हैं, कच्चे पीसीस, वो सबको पसंद नहीं है, वो भी रीज़न है कि मैं इसे साथ में बॉईल कर लेती हूँ। तो चलिए टमाटर को मैंने बारीक बारीक चॉप कर लिया है और अब इसे ऐड कर देते हैं दाल के अंदर। और अब इसके अंदर ऐड करेंगे वन टीस्पून हल्दी और हाफ टी स्पून हींग। हींग अभी ऐड करने से दाल के अंदर बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है हींग का। तो अभी थोड़ी सी हींग हम ऐड करेंगे, बाद में भी करेंगे, लेकिन अभी थोड़ी सी हींग हम ऐड कर लेंगे। चलिए अब दाल को बॉईल करने के लिए मैंने रख दिया है। यहाँ पे हमारे चावल भी अच्छे से भीग गए हैं तो चावल को भी मैंने चढ़ा दिया है बॉईल होने के लिए। चावलों को हमेशा थोड़ा भीगने के बाद ही उसे हमें पकने के लिए रखना है, क्योंकि ऐसा करने से चावल बहुत ही खिले खिले बनते हैं। तो पाँच से दस मिनट हम चावल को भीगने के लिए रख देंगे, उसके बाद ही उसे पकने के लिए रख देंगे। चलिए यहाँ पे मैं फ्रिज से लेके आ गई हूँ मिर्ची तो यहाँ पे मैंने दो से तीन मिर्च ले ली है। ये ज़्यादा तीखी मिर्च नहीं है, मीडियम तीखी है, तो मैंने तीन मिर्च ली है। और अब साथ में मैं काट लूँगी धनिया, क्योंकि हम गुजरातियों का खाना धनिया के बिना अधूरा है। कोई भी रेसिपी हो, कोई भी डिश हो, हम हमेशा धनिया का यूज़ ज़रूर करते हैं, क्योंकि धनिया से कोई भी डिश देखने में बहुत ही अच्छी लगती है और उसका टेस्ट भी बहुत ही अच्छा आता है, तो हम लोग धनिया ज़रूर यूज़ करते हैं।
चलिए धनिया को भी मैंने काट लिया है और अब यहाँ पे हमारे चावल भी आधे पक गए हैं। और अब इसके ऊपर मैंने ढक्कन लगा दिया है, पूरा ढक्कन नहीं लगाया है, थोड़ा सा आधा लगाया है। और अब थोड़ी देर के बाद मैंने फिर से चेक किया है, उसके अंदर पानी है कि नहीं, पानी बिल्कुल भी नहीं है और हमारे चावल भी अच्छे से पक गए हैं। तो गैस की फ्लेम को मैंने ऑफ कर दिया है। यहाँ पर हमारी दाल भी अच्छे से बॉईल हो गई है, चार से पाँच सीटी आ गई है। तो यहाँ पे भी मैंने गैस की फ्लेम को ऑफ कर दिया है और कुकर थोड़ा ठंडा हो जाए उसके बाद ही हमें कुकर को खोलना है। तो ये देखिए दाल हमारी अच्छे से बॉईल हो गई है और टमाटर भी अच्छे से बॉईल हो गए हैं, एकदम सॉफ्ट हो गए हैं। अब कंची से इसे थोड़ा सा हमें मैश कर लेना है, ज़्यादा नहीं करना है, थोड़ा सा ही हम मैश कर लेंगे। और अब इसके अंदर मैंने डाल दिए हैं मिर्च जो हमने काट के रखी थी, तो सारी मिर्च इसके अंदर मैंने ऐड कर दी है। और इसके अंदर मैंने डाल दिया है एक गिलास भर के पानी। आपको जितनी गाढ़ी या फिर पतली दाल पसंद है उस हिसाब से आप इसके अंदर पानी ऐड कर सकते हो। मुझे थोड़ी गाढ़ी दाल पसंद है तो मैंने एक गिलास ही पानी ऐड किया है। अगर आपको थोड़ी पतली पसंद है तो थोड़ा सा ज़्यादा भी ऐड कर सकते हो। और अब दाल को रख देना है फिर से उबलने के लिए। चलिए अब इसके अंदर मसाले कर लेते हैं। तो इसके अंदर डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, दो से तीन चम्मच भर के मैंने इसके अंदर डाल दिया है धनिया ज़ीरा पाउडर और एक चम्मच डाली है मैंने लाल मिर्च पाउडर। धनिया ज़ीरा पाउडर यहाँ पे मैंने थोड़ा सा ज़्यादा ऐड किया है क्योंकि धनिया ज़ीरा पाउडर से दाल थोड़ी सी गाढ़ी भी बनती है और उसका टेस्ट भी बहुत ही बढ़िया आता है। तो चलिए अब इसके अंदर डाल देंगे गुड़। तो गुड़ मैंने यहाँ पे दो से तीन चम्मच जितना लिया है। आपको जितनी मीठी दाल पसंद है उतना गुड़ आप इसके अंदर ऐड कर सकते हो। चलिए अब थोड़े से खड़े मसाले निकाल लेते हैं वघार करने के लिए। तो यहाँ पे मैंने लौंग ले ली है, दो लौंग ली है, दो मैंने चक्री फूल लिए हैं, एक मैंने ले लिया है तेज पत्ता, दो लाल सूखी मिर्च ले लेंगे और एक छोटा टुकड़ा ले लेंगे दालचीनी का। सारे मसाले मैंने निकाल लिए हैं और पाँच से दस मैंने कड़ी पत्ते ले लिए हैं। और अब ले लेते हैं एक वघारिया और उसके अंदर हम वघार करेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक बड़ी चम्मच भर के तेल ले लिया है। तेल अच्छे से गर्म हो जाए फिर इसके अंदर ऐड करेंगे वन टीस्पून राई, वन टीस्पून ज़ीरा। राई और ज़ीरा फूट जाए फिर उसके अंदर डाल देंगे सारे खड़े मसाले जो हमने निकाल के रखे थे। तो एक एक करके सारे मसाले डाल देंगे और अब लास्ट में डाल देंगे कड़ी पत्ता। और अब डालेंगे हाफ टी स्पून हींग और हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर और चम्मच से इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। और अब फटाफट से बिल्कुल भी टाइम ना बिगाड़ते हुए ये जो वघार है इसे डाल देंगे दाल के अंदर। थोड़ी सी ज़्यादा देर लगेगी तो हमारा जो ये वघार है वो जल जाएगा और टेस्ट भी ख़राब हो जाएगा। तो चलिए सारा वघार मैंने दाल के अंदर डाल दिया है और इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। लाल मिर्च पाउडर और हींग दोनों को हमें एकदम लास्ट में ऐड करना है क्योंकि पहले से ऐड कर देंगे तो मिर्च और हींग जल जाएगी और टेस्ट सारा ख़राब हो जाएगा। तो चलिए अब दाल को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है और इसके अंदर अब ऐड कर देंगे इमली का पानी। यहाँ पे हम नींबू का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन नींबू से क्या होता है कई बार दाल जम जाती है।
तो यहाँ पे मैं इमली का पानी यूज़ कर रही हूँ क्योंकि शादियों में भी इमली का पानी ही यूज़ करते हैं। दो से तीन चम्मच भर के मैंने इमली का पानी ले लिया है। इमली को मैंने पहले से ही भिगो के रखा था। और अब पाँच से सात मिनट के लिए हमें दाल को ढककर एकदम लो फ्लेम पे उबलने के लिए रख देना है। दाल जितनी उबलेगी उतना ही उसके अंदर मसालों का टेस्ट आ जाएगा। तो चलिए पाँच से सात मिनट हो चुके हैं और अब दाल को मैं टेस्ट कर रही हूँ। दाल के अंदर मुझे थोड़ा सा नमक कम लग रहा है तो मैंने थोड़ा सा नमक ऐड किया है। और अब इसके अंदर लास्ट में डाल देंगे धनिया पत्ती। हरे धनिए से दाल में बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है और दाल देखने में भी बहुत ही अच्छी लगती है। धनिया डालने के बाद दाल को अच्छे से मिक्स कर लेना है और अब गैस की फ्लेम को हमें ऑफ़ कर लेना है। तो गुजराती शादियों में बनने वाली दाल एकदम रेडी है, खट्टी, मीठी, तीखी और चटपटी। इसे आप रोटी के साथ भी खा सकते हो, लेकिन मुझे चावल के साथ ये दाल बहुत ही पसंद है। आप भी एक बार बना के ट्राई करिए, मज्जा पड़ी जैसे। तो आपको आज की gujarati dal की रेसिपी कैसी लगी, प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय, जय श्री कृष्ण।